हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी बच्चे हष्ट पुष्ट और एकदम स्वस्थ होंगे। तो भाई देखो, बात ऐसी है, आज हम करने वाले हैं, आज हमारा पहला दिन है reet के बायो का कंप्लीट करने के लिए। सिर्फ पांच दिन हम लेंगे, पांच दिन में पूरी बायो के एमसीक्यूज हम कर लेंगे, ठीक है। आफ्टर that आपके मॉडल टेस्ट पेपर में करवा दूंगी। तो आज का पहला प्रश्न है आपका कि panda belong to the same family as that of, कि आपका जो पांडा होता है वो ये जो ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें से किसकी फैमिली के साथ बिलोंग करता है। बहुत सिंपल सा सवाल है, अलग से ही समझ आ जाएगा। पहला है आपका बियर यानी भालू, दूसरा है कंगारू यानी कंगारू, फिर आपका मोरसपाइन यानी साही, फिर आपका वेल। ये ये आपका चूहे जैसा दिखता है, उसके ऊपर कांटे से कांटे से लगे होते हैं, है ना, चूहे जैसा होता है पर चूहा नहीं होता, याद रखना। यहाँ पे अगर आप देखो तो कंगारू को देखो पहले एक बार, कंगारू को देखो और इसको पोर्सुपाइन को देखो, ये दोनों ही आपके किस में आते हैं, मार्सुपियल्स होते हैं। क्या होते हैं? दोनों ही मार्सुपियल्स होते हैं। अब मैंने कहा है एक वर्ड कि मार्सुपियल, ये मार्सुपियल क्या है? मार्सुपियल वो होते हैं जो आपके पॉकेट वाले होते हैं, ठीक है। जैसे कंगारू का अपना पॉकेट होता है, उसके अंदर बच्चा रखता है, that is marsupial animal, ठीक है। अब यहाँ पे वेल देखो, ये वाटर वाली है, है ना, वाटर ऑर्गेनिज्म है, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, ये हो ही नहीं सकती इसके साथ। तो आपका यहाँ पे ऑप्शन कौन से वाला सीधा सीधा आ जाएगा, बियर, भालू, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका, ए आंसर हो जाएगा, that will be bear. Good afternoon everyone, good afternoon, ठीक है। आगे चलो अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या कहता है कि who is father of zoology, कि जूलॉजी के जनक कौन है। पहला है लेमार्क, दूसरा एरिस्टोटल, तीसरा लीनियस, चौथा डार्विन। कई बार आप ये जनक के ऊपर देखते हैं तो एक याद रखना, जब भी आपकी बात आ जाती है किस चीज की, जब भी बात आती है बायोलॉजी की, तो बायोलॉजी के अंदर आपको पता है दो आपके भाग होते हैं, एक आपकी होती है बॉटनी और एक होता है दूसरा क्या, जूलॉजी होते हैं। जूलॉजी जिसमें आप एनिमल्स के बारे में पढ़ते हो, बॉटनी जिसमें आप प्लांट्स के बारे में पढ़ते हो। याद रखना कि तब आपकी जूलॉजी की बात हो या फिर आपकी बायोलॉजी की बात हो तो दोनों में ही आपके क्या आ जाएंगे, एरिस्टोटल आ जाएंगे, जिसको हम कह देते हैं अरस्तु कह देते हैं। परंतु अगर बॉटनी का पूछ लिया जाए तो बॉटनी के लिए हम कह देते हैं थियोफ्रेस्टस को। किसकी बात कही है मैंने, थियोफ्रेस्टस की बात की गई है, ये इनके जनक के नाम है, ठीक है। जूलॉजी के लिए, बायोलॉजी के लिए एरिस्टोटल, बॉटनी के लिए थियोफ्रेस्टस। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है माइक्रोबायोलॉजी के फादर कौन है, तो जब भी अगर बात पूछ लो माइक्रोबायोलॉजी की बात हो तो माइक्रोबायोलॉजी के फादर आपके हो जाते हैं एंटोन वोन ल्यूनहोक। कौन हो जाते हैं? एंटोन वोन ल्यूनहोक हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे चीजें ध्यान रखनी है, ये एक आपके तीन ऐसे फादर हैं, आपके फादर नहीं है मतलब यहाँ ब्रांचेस के फादर हैं जो कि जनरली आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जूलॉजी के कौन हो जाएंगे हमारे, एरिस्टोटल हो जाएंगे, अरस्तु साहब हो जाएंगे। तो B will be very good Pooja Punia, very good Baisa Pooja Rathore, very good.
शानदार। आगे प्रश्न है कि which of the following is an endangered species, कि निम्नलिखित में से कौन एक लुप्त प्राय प्रजाति है। पहला है ब्लैक बक काला हिरन, ब्लू शिप नीली भेड़, गैंगेटिक डॉल्फिन गंगा डॉल्फिन, मिथुन। अब आपको यहाँ पे एक चीज तो पता होगा, आपकी दो तीन चीजें आती है कि एंडेंजर्ड, एक्सटिंक्ट, है ना, उनमें हल्का सा अंतर होता है। एंडेंजर्ड वो होती है कि जिनकी स्पीशीज धरती के ऊपर है, परंतु अगर मान लो थोड़ी बहुत कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, इनकेस कुछ भी हम इधर उधर कर रहे हैं वहां पे नेचर के नेचर कर रही है या फिर ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से हो रहा है, तो वहां पे वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, वो विलुप्त हो जाएंगी, वो रहेंगी ही नहीं, इतनी कम प्रजाति हो गई है। जैसे माइन्योर हमको कहते, माइनोर कहते हैं ना कि भी कोई भी जाति है या फिर कोई भी धर्म है वो माइनोर है आपका, है ना, बहुत ही कम है, माइनर सा है, बिल्कुल थोड़ा सा, ऐसे ही थोड़ी सी अमाउंट में इनकी होती है, बहुत ही कम संख्या होती है। अबाउट टू अबाउट टू एक्सटिंक्ट होती है, एक्सटिंक्ट होती है जो विलुप्त ही हो चुकी होती है, जैसे कि आपकी डोडो बत्तख, डोडो बत्तख है ही नहीं, दिखती नहीं, पहले थी अब नहीं है। डायनासोर होते थे अब नहीं है, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बताओ जल्दी से, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा। दिलखुश कह रहा है बी, वेरी गुड दिलखुश, गलत कहें आप, ब्लैक बक। अच्छा ब्लैक बक ध्यान है, ब्लैक बक काला हिरण किसने मारा था? सलमान खान ने। किसने मारा था? सलमान खान ने ब्लैक बक को मारा था और उसके ऊपर फिलहाल भी उसका केस चल रहा है। तो थोड़ा बहुत आइडिया लगा के ही बता देते तो भी आपका कार्य चल जाता, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, दैट इज ब्लैक बक। क्या हो जाएगा? ब्लैक बक हो जाएगा। आगे प्रश्न है आपका कि of the following man made disaster which is socially induced, यानी कि मानव निर्मित आपदाओं में से कौन सा सामाजिक रूप से प्रेरित है। पहला है डेब्रिस एवालेंचे, यानी कि आपको देखें ना कूड़ों के पहाड़ से होते हैं कि आपके मलबे के हिमस्खलन, है ना। एवालांचे का मतलब होता है कि ऐसे बड़े बड़े से पहाड़ बना देना। आगे है सॉल्ट वाटर इंट्रूशन, कि खारे पानी की घुसपैठ। आपको पता है आपकी धरती का जो जमीन का पानी पीने लायक नहीं होता सारा, है ना, आपका सारा सलाइन वाटर भी होता है, है ना, पानी भी उसमें प्रेजेंट होता है। आर्सन, आपका ओजोन डिप्लेशन यानी कि ओजोन का रिक्तीकरण। तो जल्दी से मुझे बताओ जो आपका मैन मेड डिजास्टर है, सिंपल से बात पूछी है, जल्दी से बताओ यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा मैन मेड में। ए नहीं, आप यहाँ पे मलबे हिमस्खलन को नहीं कह सकते, A will not be correct answer here, I am so sorry but A will not be correct answer. तो यहाँ पे आप देखो सॉल्ट वाटर आपका अगर समुद्र का पानी खा रहा है तो आप उसमें क्या कर सकते हैं? यू कांट डू एनीथिंग, है ना, कुछ भी नहीं कर सकते। बात करो ओजोन डिप्लेशन की, ओजोन डिप्लेशन हम मानते हैं सीएफसी से होती है, हम मानते हैं कि सीएफसी से होती है, परंतु सीएफसी के अलावा और भी तो आपके घटक हो सकते हैं, है ना। तो आपके यहाँ पर ऊपर से ये भी कहा गया है man made disaster which is socially induced, तो यहाँ पे आपका कौन सा आ जाएगा? One and only answer arson. कौन सा आ जाएगा? Arson. C will be correct answer. नहीं, ना डी ना ए, सी, ना ए ना D, C will be correct answer here, ठीक है।
नहीं, डी नहीं होगा बिल्कुल भी। आगे है study of tissue distribution in stem is performed under, कि तने में उत्तक वितरण का अध्ययन निम्न प्रकार से किया जाता है। पहला है एनाटॉमी, फिर हिस्टोलॉजी, साइटोलॉजी, इकोफिजियोलॉजी। बताओ जल्दी से। देखो यहाँ पे ध्यान दो तो हम टिश्यू की जब भी बात करते हैं तो टिश्यू की स्टडी हम क्या बोलते हैं, टिश्यू की स्टडी को हमेशा हम क्या वर्ड कह देते हैं, हिस्टोलॉजी वर्ड कहते हैं, है ना। आपका यहाँ पे उत्तक विज्ञान हो जाना चाहिए। अब मुझे बताओ कि ये उत्तक विज्ञान क्यों है, हम इसको एनाटॉमी क्यों नहीं कर देते। मैंने कोई कंफर्म नहीं कहा अभी कि हिस्टोलॉजी ही है, मैं कह रही हूँ कि हम उत्तक विज्ञान को कहते हैं ना ये कि हम टिश्यूज के बारे में पढ़ रहे हैं तो वहां पे हिस्टोलॉजी वर्ड आ गया। परंतु इसने पूछा है कि distribution in stem is performed under, stem की बात की है तो एनाटॉमी में भी तो आ सकता है। अब बताओ कैसे इसको काउंट अप करोगे, बताओ जल्दी से। अब देखो लॉजिकली अगर कोई बच्चा स्टेम पे जाएगा कि डिस्ट्रीब्यूशन इन स्टेम, कि स्टेम की बात हो रही है मतलब उसकी एनाटॉमी की बात हो रही है, परंतु यहाँ पे उसने कहा है स्टडी ऑफ टिश्यू, टिश्यू कहीं हो, स्टेम के अंदर हो बाहर हो, अगर हम टिश्यू पढ़ रहे हैं तो वहां पे हिस्टोलॉजी हो जाएगा, राइट। आगे चलते हैं इसी के साथ अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न कहता है कि Nobel prize is not not given in the field of. अब आपके यहाँ पे वो फील्ड है जो आपके साइंस से संबंधित है, और मैं बता दूं आपके reet में पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। पहले जो एग्जाम्स बहुत सारे हो चुके हैं, आपके जो अदर टेट होते हैं हर कहीं आपके पूछे जाते हैं, मैंने बहुत जगह पे देखा है। जल्दी बताओ कहाँ पे नोबेल प्राइज नहीं मिलता है। Physics, chemistry, medicine, civil administration, किसके अंदर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है। और सभी बच्चे सेशन को लाइक कर देंगे और जुड़ना नहीं भूलेंगे कल ठीक चार बजे दोबारा से इसी सेशन पे। बताओ जल्दी से, <clears throat> जल्दी बताओ भाई। देखो साइंस के फील्ड में तो दिया जाता है, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी, मेडिसिन में भी, परंतु सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में कभी भी प्राइज नहीं दिया जाता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी, यानी कि नागरिक प्रशासन। D will be your correct answer. इसी के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है कि कोकीन is, cocaine क्या है? हम सबको पता है ड्रग है, बट यहाँ पे क्या है, नर्व डिप्रेसेंट। डिप्रेसेंट क्या होता है? तंत्रिका अवसाद, यानी कि डिप्रेस कर देगा। जैसे कि आपका कोई आदमी शराब पी के वो चलने की कोशिश करता है पर ढंग से चल नहीं पाता है, that is depressant, ठीक है। नर्व इनिशिएटर, आपका तंत्रिका आरंभ करता, कोई चीज आपका मतलब क्या है, कोई चीज मतलब एक्टिव हो रही है वहां पे, इनिशिएटर नाम यहाँ पे दिया गया, मतलब शुरुआत वहां पे हो रही है, आरंभ करता वहां पे है, ठीक है। नर्व स्टिमुलेंट, तंत्रिका उत्तेजक, जैसे कई लोग ज्यादा ही उत्तेजित होके लड़ना शुरू हो जाते हैं ना, मतलब कि दे थप्पड़ दे जुत्ता, है ना, तो वो ज्यादा उत्तेजित हो जाते हैं, that stimulation I am talking about. आगे है आपका नर्व इंपल्स इनिशिएटर, यानी कि तंत्रिका आवेग संरचक। अब जल्दी से मुझे बताओ यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, कोकेन कैसा पदार्थ है? कोकेन कैसा पदार्थ है? बहुत अच्छा सा और बहुत प्यारा सा पदार्थ तो नहीं है ये, ठीक है, प्रश्न प्यारा सा है पर तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा नर्व स्टिमुलेंट, तंत्रिका उत्तेजक, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, C will be correct answer है, तो यहाँ पे रख लेंगे। आपका स्टिमुलेंट है, जैसे कि आपने देखा होगा, अगर किसी ने संजू मूवी देखी है तो उसने देखा होगा ऐसे कोकेन लगा के वो ऐसे तन उड़ जाता है हवा में, है ना, वो मतलब आसमान में सैर कर रहा है, वो वो क्या है, स्टिमुलेंट है, उत्तेजित कर रहा है अपने आप को, कोई कार्य कर रहा है बहुत मतलब मजे में एंजॉय करके कर रहा है, that is stimulant, ठीक है। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। आगे है कि bryophyte are often called as amphibian plant because they are, कि जो आपके ब्रायोफाइट होते हैं अक्सर उभयचर पौधे कहलाते हैं, क्योंकि क्यों क्योंकि भाई वो आपके पानी में और आपके धरती पे मिलते हैं इसीलिए, या फिर उनके पास कोई आपकी प्रेफरेंस नहीं है हैबिटेट की कि उनको कहाँ रहना है, उनके पास कोई चॉइस ही नहीं है, उनके पास कोई वरीयता नहीं है। आगे है कैन ईट इंसेक्ट, कि कीड़े खा जाते हैं इसीलिए, या फिर आखिरी आपका है अपीयर लाइक फ्रॉग, के आपके मेंढक जैसे दिखाई देते हैं, इसलिए एम्फीबियन कहते हैं। तो जल्दी से मुझे बताओ एम्फीबियन क्यों कहते हैं। देखो, hello Mahi, how are you? Amphibia की अगर मैं बात कर रही हूं यहाँ पे, तो आपके ब्रायोफाइट्स के अंदर, ब्रायोफाइट के अंदर कभी भी जाइलम और फ्लोएम नहीं होते हैं, जाइलम और फ्लोएम जो है नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसी कारण से ब्रायोफाइट हमेशा एक ऐसी जगह पे उगते हैं जहां पे क्या हो, आपकी नमी प्रेजेंट हो। क्या प्रेजेंट हो वहां पे? नमी प्रेजेंट हो, ताकि वो लगातार कॉन्टिन्यूअसली क्या करते रहे, पानी का अवशोषित करते रहे। जाइलम फ्लोएम होते तो दूर दूर से इकट्ठा करके ले आते, परंतु इनके पास तो नहीं है, पहली चीज। दूसरी चीज क्या कि इनको तब रिप्रोडक्शन करना होता है। ये सेम चीज टेरिडोफाइट के साथ होती है, सेम चीज ब्रायोफाइट के साथ होती है। दोनों को ही रिप्रोडक्शन करने के लिए, प्रजनन करने के लिए पानी की आवश्यकता पड़ती है, वाटर की जरूरत पड़ती है। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ। एम्फीबिया कैसे होते हैं? एम्फीबिया वही तो होते हैं कि जो धरती पे भी रहे और जमीन में भी रहे, है ना। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी सेम चीज हो जाएगी कि नमी वाली, नमी युक्त एरिया में भी रहेंगे, है ना। तो मतलब कि गीली जमीन है वहां पे भी रह लेंगे, पानी है पानी में भी रह लेंगे। तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा A. Very good, you should be fine Mahi, you should be fine. आगे प्रश्न है आपका कि भी animal adapted to life in air are called, कि हवा में जीवन के लिए अनुकूलित जानवरों को क्या कहा जाता है। पहला है आपका आर्बोरियल, फिर आपका कर्सोरियल, वोलेंट, फोसोरियल, वृक्षारोपण, कर्सीलियन, स्वैच्छिक या फिर जीवाश्म। बताओ जल्दी से, बहुत इजी प्रश्न है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। अब यहाँ पे देखो, एर्बोरियल वो होते हैं जो आपके कहाँ पे रहे, ये भी पूछा जाता है कई बार, इंपॉर्टेंट है एर्बोरियल, ठीक है, जो आपके प्लांट्स के ऊपर रहते हैं उनको हम कहते हैं एर्बोरियल, ठीक है। परंतु यहाँ पे हमारी बात हुई है किस चीज की, हमारी बात हुई है हवा की, जो हवा में रहते हैं, और हवा में रहने वाले कौन से होते हैं आपके, सी वाले हो जाएंगे, वोलेंट वाले हो जाएंगे, स्वैच्छिक वाले, तो यहाँ पे C will be correct answer. Arboreal हमेशा पौधों पे रहते हैं, मुझे लगा था कि आप यही बात कहोगे, ठीक है। आगे है आपका कि which of the following is study of fossil, कि आपके जीवाश्मों का अध्ययन जो है क्या कहलाता है। पहला है इथोलॉजी, फिर है आपका ईटियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, पैलेंटोलॉजी। अब ध्यान से शब्द सुनना, ठीक है, सारे पुराने पुराने से लगेंगे आपको, परंतु ये आपके अलग अलग है। जल्दी बताओ यहाँ पे आंसर आपका क्या हो जाएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है, बताओ। सी मानक चंद, नहीं मानक चंद, इसका आंसर सी बिल्कुल भी नहीं होगा। एंथ्रोपोलॉजी के अंदर हमें किसी भी इंसान के जो है फीचर्स के मापते हैं कि उसकी हाइट कितनी है, हाथ कितने लंबे हैं, इधर से कितना छोटा, ये सब चीजें मापते हैं, राइट। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? टेंथ का सी बिल्कुल भी नहीं होगा, टेंथ का सी बिल्कुल भी नहीं होगा। फॉसिल्स की बात की है, जीवाश्मों की बात की है, तो जीवाश्मों में आता है पैलेंटोलॉजी, यानी कि palaeontology. D will be correct answer here. Sunita, what you doing girl? नहीं Monika, D will be correct answer. Anthropology में आप कभी भी फॉसिल्स की बात नहीं करते हैं, ठीक है। Do not retract your messages, it's okay, it's okay. आगे है which of the following is a fish, कि इनमें से कौन सी एक मछली है। पहला है जेलीफिश, लोबस्टर, साल्मोन, व्हेल। जल्दी बताओ इसमें से कौन सी एक मछली है। बहुत इजी सा है, साफ सुथरा अलग से आंसर दिख रहा है। मछली कहते मैम ये क्या पूछ लिया हमसे, तो आप कुछ और पूछ लेते, हिलसा पूछ लेते, बता देते। आपने तो यहाँ पे सालमोन पूछ लिया, अब हमको ये नहीं पता सालमोन एक मछली है, तो सालमोन एक मछली है। अब कुछ बच्चे सोचेंगे मैम जेलीफिश, जेलीफिश मछली नहीं है, एक्नोडर्मेटा में ये आती है और ये मछली नहीं होती है। बात करो वेल की, तो वेल एक मैमल है। अगर किसी को ये लग रहा है कि वेल हमारा आंसर होना चाहिए, वेल क्यों नहीं है, तो क्योंकि वेल एक मैमल है। देखो हम आज इंट्रो से शुरू कर रहे हैं, जो आपकी जनरल इंट्रो वाली चीज होती है उससे हम शुरू कर रहे हैं। बहुत शानदार शानदार प्रश्न मैं आपको आगे कराऊंगी अगर आप बने रहेंगे ठीक चार बजे डेली, ठीक है। ओके वेरी गुड मनचंदा। आगे है an invertebrate does not have, कि एक अकशेरुकी के पास क्या नहीं होता है। पहला है notochord, body cavity, respiration, excretion. बताओ जल्दी से क्या नहीं होता है। देखो हम वर्टिब्रेट्स किसको कहते हैं, कशेरुकी क्या होता है कि हमारी रीढ़ की हड्डी होती है पीछे, रोड लाइक स्ट्रक्चर होता है, दैट इज योर नोटोकॉर्ड ना। परंतु जो अकशेरुकी होते हैं उनके पास ये नोटोकॉर्ड नहीं होता है, इसीलिए हम उनको क्या कहते हैं, इनवर्टिब्रेट कहते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर नोटोकॉर्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नोटोकॉर्ड हो जाएगा। नहीं धनराज, बिल्कुल भी नहीं बेटा, रेस्पिरेशन तो कतई नहीं होगा। आगे है लार्जेस्ट लिविंग ऐप, यानी कि आपका सबसे बड़ा बंदर जो है जीवित है वो कौन सा है? आपका ओरंगटून, गोरिल्ला, गिबन, चिंपैंजी। बताओ एनिमल क्लासिफिकेशन का ये एक बहुत अच्छा सा प्रश्न है। हम्म, बताओ जल्दी से। ए नहीं, इसका आंसर आएगा गोरिल्ला। इसका आंसर क्या आएगा? गोरिल्ला आएगा, गोरिल्ला। ठीक है, आगे प्रश्न है आपका कि gynaecology related to study of, कि स्त्री रोग अध्ययन से संबंधित है क्या, कौन सी चीज आपकी? सर्विक्स, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, महिला प्रजनन के अंग, या फिर ओवरी, अंडाशय, यूट्रस, गर्भाशय। आप जल्दी बताओ कि जब भी आप किसी भी गायनेकोलॉजिस्ट के पास महिलाएं जब जाती हैं तो वो आपकी किस चीज के लिए जाती है? सिंपल सी चीज है, हर कहीं अड़ोस पड़ोस में हर किसी को कुछ समस्या ऐसी रहती है कि वो गायनी के पास जाती है। उसको हम नॉर्मल वर्ड्स में क्या कहते हैं? गायनी। गायनी क्या है? गायनी इज गायनेकोलॉजिस्ट, ठीक है, जो गायनेको, गायनेकोलॉजी की स्टडी करती है, है ना, उसकी एक्सपर्ट है, गायनी हम उसको कहते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट हम उसको कहते हैं। तो जल्दी बताओ गायनेकोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं? बहुत इजी है। B, very good Pooja Punia, very good. Female reproductive organ, देखो सर्विक्स, ओवरी, यूट्रस, ये तीनों ही आपके फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। अगर आपके कहीं भी महिला के प्रजनन अंगों में कोई तकलीफ होती है तो उसके लिए हम किसको सजेस्ट करते हैं? गायनेकोलॉजिस्ट को, ठीक है, गायनी जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर बी हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि mastology involves the study of, कि आपका मास्टोलॉजी निम्नलिखित में से किसके साथ संबंधित है? पहला है ब्रेस्ट, मास्ट सेल, मस्त कोशिकाएं, ट्यूमर सेल, मेमोरी। बताओ जल्दी से, बताओ जल्दी से। बहुत इजी प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। अच्छा ठीक है, आपने अगर कभी पढ़ा होगा इलेवेंथ ट्वेल्थ में तो आपने बायोटेक जरूर पढ़ा होगा, है ना, बायोटेक जरूर पढ़ा होगा। बायोटेक के अंदर आपने एक चीज देखी होगी कि बायोटेक के अंदर एक चीज आती है डोली। चीज क्या है? एक शिप है ये, सबसे पहली ट्रांसजेनिक शिप जो बनाई थी हमारी, है ना। अब यहाँ पे इस डोली की क्या थी भाई, दो फीमेल मम्मियां थी, है ना। एक की क्या थी, ब्रेस्ट सेल ली गई थी, ठीक है, और दूसरी का अवम लिया गया था। तो वहां पे वर्ड बोला गया है एक मास्ट सेल। क्या था? एक मास्ट सेल। जब भी हम बात करते हैं मास्ट सेल की तो मास्ट सेल का हमेशा एक मतलब होता है that is called breast cell. तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका? ब्रेस्ट, स्तन, स्तन, ठीक है। A will be correct answer. नहीं जागुर जाट, आपने यहाँ पे मस्ट सेल देखा, आपने मस्ट डाल दिया, ऐसा नहीं होता। Study of what? Mast cell नहीं, ब्रेस्ट, टोटल ब्रेस्ट, ठीक है। आगे है आपका कि एंटोमोलॉजी स्टडी ऑफ, कीट विज्ञान किसका अध्ययन है? हिंदी वालों को तो मौज हो गई, कीट विज्ञान किसकी है संबंधित? ऑप्शन में पक्षी, कीट, जीवाश्म, कवक। कहते हैं मैम कीट, कीड़ा, सिंपल। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा इंसेक्ट, इंसेक्ट, ठीक है।
Okay, everyone do like the session, everyone do like the session please. आगे चलते हैं इसी बात पे। अगला प्रश्न क्या कहता है कि इंटरनेशनल योगा दिवस is celebrated every year. और योगा दिवस कब मनाया जाता है यार? बहुत इजी सा है ये आपका इक्कीस मई, इक्कीस जून, पच्चीस मई, पच्चीस जून। बताओ जल्दी से, बहुत अच्छा सा और बहुत शानदार सा प्रश्न है। बी सोलह, अच्छा आकांक्षा ने कहा है B, that is very good Akanksha, very good, इक्कीस जून। आगे प्रश्न है आपका, आगे प्रश्न है कि where the Central Food Technology and Research Institute that is called CFTRI, कई बार CFTRI की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, that is Central Food Technology and Research Institute, कहाँ पे ये आपका स्थित है? खाद्य प्रौद्योगिकी और अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? चेन्नई में, मैसूर में, हैदराबाद में, बेंगलोर में। जल्दी बताओ कहाँ पे स्थित है ये? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा मैसूर। कहाँ हो जाएगा? मैसूर। तो आपका बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। What will be correct answer? B will be correct answer. आगे है कि study of drug and their action is known as, कि जब भी हम औषधियां और उन औषधियों के जो भी क्रियाएं होती हैं उसके अध्ययन को हम क्या कहते हैं। पहला है आपका फार्मेसी, पैलियोजोलॉजी, फार्माकोलॉजी, पैलेंटोलॉजी। अब जल्दी से मुझे बताओ, देखो शब्द एक जैसे आपको दिख रहे होंगे तो आपका, परंतु एक जैसे ये है नहीं, इनमें बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस है। जल्दी बताओ कि जब भी आप ड्रग्स और उनके एक्शंस की बात करते हो तो आप किसमें जाओगे, कौन सी स्टडी कहलाएगी? एटीन्थ का बी, वेरी गुड। देखो जब भी बात की जाए स्टडी की तो स्टडी के लिए आपका एक हमेशा शब्द आता है पीछे लॉजी, है ना। तो ये फार्मा तो हटा ही दो, फार्मेसी तो हटा दो, ये तो नहीं होगी। पैलियोजोलॉजी की तो हम नहीं करेंगे, हमारा बचा क्या आएगा यहाँ पे? फार्माकोलॉजी, ठीक है। पैलेंटोलॉजी हम फॉसिल्स पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, तो यहाँ पे आंसर आपका C will be correct answer, ठीक है। आगे प्रश्न है कि which of the following is the kind of fish, इनमें से कौन से एक मछली का प्रकार है? Sea horse, coral, silver fish, none of the above. समुद्री घोड़ा, कोरल, सिल्वर फिश। जल्दी बताओ कौन सा एक मछली का प्रकार है। बहुत अलग से ही दिख रहा है आपको, दिखने में लग रहा होगा कि घोड़ा तुक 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 तुक, बट नो, ये एक मछली है। क्या है ये? एक मछली है। तो यहाँ पे आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अगला देखो बहुत अच्छा प्रश्न है कि आपको बताना है कि इज नॉट करेक्टली मैच, की जो अच्छे से सुमेलित नहीं है ऐसा आपको बताना है। पहला गया है कि भी जो विश्व एड्स दिवस बनता है वो आपका एक दिसंबर को बनता है। ह्यूमन राइट्स डे, मानव अधिकार दिवस बनता है दस दिसंबर को। वर्ल्ड डे ऑफ हैंडीकैप्ड यानी कि विश्व विकलांग दिवस बनता है आपका आठ दिसंबर, तीन दिसंबर को। अरे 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 तीन दिसंबर को। उसके बाद आपका कह रहा है कि भाई आपका आर्म्ड फोर्स फ्लैग डे बनता है आठ दिसंबर को।
बताओ। बहुत इजी सा है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, तो अलग से ही हम देख पा रहे हैं कि भैया आपका यहाँ पे जो आपका डी वाला आंसर है ये गलत है, ये गलत है। चलो आगे चलते हैं अगला प्रश्न पे कि agronomy is practice of raising, कि कृषि विज्ञान उगाने की प्रथा है क्या? प्लांट एंड एनिमल, पौधे और जानवर, क्रॉप प्लांट, फसल पौधे, एग्रीकल्चर कृषि, फ्रूट्स प्लांट ओनली, केवल फल पौधे। आप जल्दी बताओ एग्रोनॉमी में हम किस चीज की स्टडी करते हैं, क्या आता है एग्रोनॉमी में? बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल, बहुत ज्यादा सिंपल, बिल्कुल जीरो से शुरू करेंगे हम। आपका आज इंट्रो वाला जीरो है ये, ठीक है। कल मैं आपको बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न लेके आऊंगी जो आपके reet में आते हैं, बाकायदा हर चीज आपके रिप्रोडक्शन वाले जो डिजीज आती हैं, वायरस बैक्टीरिया वाली डिजीज आती हैं, जो अभी आपका फूड वाला आता है, हर चीज मैं कराऊंगी। बट बात ये है कि आपको यहाँ पे चार बजे जुड़ना पड़ेगा, क्योंकि जिसके लिए मैं करा रही हूँ वही नहीं होंगे तो फायदा क्या है कराने का। आंसर बताओ जल्दी से, यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? सी नहीं पूजा, सी नहीं होगा, इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, क्रॉप प्लांट, क्रॉप प्लांट, ठीक है। देखो यहाँ पे agronomy is practice of raising, किसको उगाएंगे हम? क्रॉप प्लांट्स को उगाएंगे ना, राइट। एग्रीकल्चर क्या होता है? एग्रोनॉमी को you can say agriculture, right. तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई इसका आंसर भैया आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि science dealing with study of soil is called, मिट्टी के साथ जो अध्ययन करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? पैडोलॉजी, पैडागोगी, यहाँ पे पैडागोगी है, इकोलॉजी, पोमोलॉजी। इजी सा है, धरती, मिट्टी, दैट इज पैडोलॉजी। सिंपल सा था, कुछ भी नहीं था इसके अंदर। तो ये आपके reet वालों के लिए है, reet के लिए है लेवल टू, reet लेवल टू के लिए है आपकी, ठीक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पे कि energy is required for maintenance of life, it is obtained by process called, कि जीवन को बनाए रखने के लिए आपको ऊर्जा की आवश्यकता होती है और उस ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए हम कौन सी प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं, उसको की जाती है, वो प्रक्रिया होती है कौन सी होती है? मेटाबॉलिज्म, उपापचय, फैगोसाइटोसिस, या फिर आपका फोटो रेस्पिरेशन, या फिर डीकम्पोजिशन। अब यहाँ पे आप एक शब्द देखो, सुनीता ने कहा है ए, सुनीता, ओके। अब यहाँ पे एक चीज देखती हूँ मैं आपको, पहला देखो जरा मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म क्या होता है कि ओवरऑल आपके शरीर में कितनी क्रियाएं हो रही है, कितनी रिएक्शंस हो रही है, उनका टोटल, राइट। टोटल को हम क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म के फर्दर ऑन आपके दो पार्ट आते हैं, एक आता है कैटाबॉलिज्म, एक आता है एनाबॉलिज्म, ठीक है। कैटाबॉलिज्म कट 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 कट, यानी कि बड़ा सा टुकड़ा छोटे टुकड़े में, बड़ा सा टुकड़ा छोटे टुकड़े में कन्वर्ट हो जाएगा, दैट इज कैटाबॉलिज्म। वहीं पे एनाबॉलिज्म बनना, एना मतलब बनना, कि छोटे छोटे टुकड़ों से एक बड़ा बन जाएगा, दैट इज एनाबॉलिज्म। और वहीं पे तब हम खाना लेते हैं, खाते हैं, डाइजेशन करेंगे, डाइजेशन करने के बाद रेस्पिरेशन करेंगे, और रेस्पिरेशन में आपके करेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डाइजेशन में तो टूट रहा है, है ना, रेस्पिरेशन में भी टूट रहा है, ग्लूकोज एटीपी में टूटेगा। तो यहाँ पे आप किसमें काउंट अप करेंगे, मेटाबॉलिज्म में। किसमें करेंगे, मेटाबॉलिज्म में करेंगे। तो यहाँ पे ए वाला आंसर सही हो जाएगा। कुछ बच्चे यहाँ पे सोच रहे बी कह रहे हैं, आयुष राज कह रहा है बी, बहुत अच्छी हूं मैं आयुष राज, बी क्यों नहीं होगा? फैगोसाइटोसिस का मतलब होता है जब कोई एक कोशिका दूसरी कोशिका को खा जाती है, दैट इज कॉल्ड फैगोसाइटोसिस। परंतु हम तब भी ऊर्जा की बात करते हैं तो क्या हम किसी चीज को खाते हैं क्या, सेल को, कोशिकाओं को, है ना। ये आपकी सेल की साइटोसिस लिखा है ना, साइटो का मतलब होता है सेल, ये सेल की क्रिया हो गई। क्या आप किसी सेल को खाते हो? नहीं खाते ना, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। आगे चलते हैं, आंसर है, प्रश्न है कि the Indian Institute of Science is located at, कि भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? चेन्नई, बंगलुरु, कोलकाता, मुंबई। बहुत सिंपल सा, बहुत इजी सा है। बहुत अच्छी हूं मैं आयुष राज, अपने दोस्तों को भी लेके आया करो। आयुष राज क्या करते हो, अकेले अकेले आ जाते हो, हैं? दोस्त भी तो होंगे ना जो reet की प्रिपरेशन करते होंगे, बताया करो कि मैम की क्लास होती है चार बजे डेली, आया करो, जुड़ा करो। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा बैंगलोर। क्या हो जाएगा? बैंगलोर। आगे प्रश्न है कि plant genetic material in gene bank is preserved in minus one ninety six degree Celsius in liquid nitrogen as, कि जब भी हम बात करते हैं कि पादप आनुवांशिक सामग्री की, तो वहां पे हम जीन बैंक का इस्तेमाल करते हैं, जहां पे minus one ninety six, minus एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस यानी इतना ठंडा तापमान वहां पे रखा जाता है, तो उस समय पे हम उस प्लांट का कौन सा हिस्सा रखते हैं? पहला कह रहे हैं कि सीडलिंग और मेरिस्टेम, कि अंकुरित आपके जो पौधे होंगे, बीज होएगा और आपका मेरिस्टेम जो होगा उसको रखेंगे। मेरिस्टेम जो आगे से आगे विभाजित करती रहती है कोशिकाएं। मैच्योर सीड, आपके जो परिपक्व बीज होंगे और साथ में सूखे होंगे उनको, या फिर pre mature seed high moisture, कि यानी प्री मैच्योर का मतलब क्या था, कोई चीज अच्छे से परिपक्व नहीं हुई है, उससे पहले वाली स्टेज प्री है ना, उसमें बहुत मॉइस्चर होता है, नमी युक्त होता है। राइप फ्रूट, पके हुए फल। अब जल्दी से बताओ किसको हम रखते हैं। हम्म, आकांक्षा ने कहा है B, and very good Akanksha, very good Akanksha. B mature seed, mature seed को भाई हम रखते हैं, मैच्योर सीड ही तो आगे जाके उगेंगे प्लांट्स में, है ना, तो आपका यहाँ पे आंसर बी हो जाएगा। वेरी गुड आकांक्षा। अगला है myrmecology is study of, myrmecology किस चीज का अध्ययन है? पहला है इंसेक्ट का, कीड़ों का, एंट्स का, चींटियों का, क्रस्टेशियंस, क्रस्टेशियंस का, आर्थ्रोपोड्स, आर्थ्रोपोड्स। सिंपल ऐसा है, बताओ जल्दी से।
बहुत इजी सा है, मार्मेकोलॉजी। तो आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा एंट्स। क्या हो जाएगा? एंट्स। कई बार आपसे ना जनरल साइंस में एक चीज पूछी जाती है कि आपकी चींटियां तब काटती है तो कौन सा एसिड छोड़ती हैं, तो वो एसिड छोड़ती हैं फॉर्मिक एसिड। कौन सा? फॉर्मिक एसिड छोड़ती हैं। तो यहाँ पे आंसर आपका बी हो जाएगा। आगे प्रश्न है आपका कि which one of the following group is most abundant in term of number of species identified, कि पहचान की गई प्रजातियों की संख्या के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्रचुर मात्रा में है, यानी कि आपकी यहाँ पे उसकी ढेर सारी स्पीशीज हैं, वो कौन सी चीज है? पहला है फंजाई कवक, दूसरा ग्रीन प्लांट यानी हरे पौधे, फिर बैक्टीरिया जीवाणु, फिर इंसेक्ट कीड़े। बताओ जल्दी से। हाँ देखो सभी बच्चे एक काम कर देंगे फटाफट से, एक तो लाइक कर दिया करो सेशन को, ठीक है, और सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर दो प्लीज, इट्स अ रिक्वेस्ट, और अपने दोस्तों को भी ले आया करो साथ में यार, है ना। चलो बताओ जल्दी से। डी नहीं, डी नहीं होगा। देखो मैं मानती हूं इस बात को, आंसर इसका बैक्टीरिया सही होगा। आंसर क्या है इसका? बैक्टीरिया सही होगा। अब जिन बच्चों ने इंसेक्ट कहा है मैं आपको बता दूं, इंसेक्ट को आप कहाँ पढ़ते हो? इंसेक्ट को आप पढ़ते हो किंगडम, किंगडम एनिमल में, एनिमेलिया में, जंतु जगत में आप पढ़ते हो आप किसको? इंसेक्ट को। और इंसेक्ट का किंगडम सबसे बड़ा हो, बड़ा होता है। आप हम मुझे पता है सबसे बड़ा फाइलम है आपका आर्थ्रोपोडा वाला, है ना, सबसे बड़ा है, परंतु वो एनिमल के अंदर है। यहाँ पे ऑप्शन देखो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया का कौन सा किंगडम होता है आपका? मोनेरा, है ना, मोनेरा। और मोनेरा के अंदर आपके मोस्टली क्या आते हैं? बैक्टीरिया आते हैं। इंसेक्ट तो सिर्फ आर्थ्रोपोड में आएंगे, एक फाइलम के अंदर आएंगे आपके, है ना, परंतु यहाँ पे बैक्टीरिया क्या है? पूरा मोनेरा किंगडम। तो यहाँ पे आंसर आपका सी हो जाएगा, है ना। इसलिए कह रही हूँ इतनी भी बड़ी चीज नहीं है, बस हल्का सा पढ़ लो, ठीक है। डी नहीं होगा पूजा आकांक्षा, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। Thank you so much Ramanand, thank you so much. Exactly आगे चलो, यूफेनिक्स इज, कि यूफेनिक्स क्या है, कि study of improvement of race, की दौड़ के, ये रेस का मतलब वो दौड़ नहीं था, यहाँ पे रेस रेस ही है। रेस पता है ना, ह्यूमन रेसेस होती हैं, अलग अलग रेस होती है, मैंगलोइड, निग्रोइड, है ना, इन रेस की बात यहाँ पे हो रही है कि study of improvement of race, ठीक है, या फिर उनके हम सुधार करेंगे। Study of condition affecting organism, कोई भी आपका जीव है उसको प्रभावित करने वाले स्थितियों का अध्ययन, या फिर treatment of defeating heredity through genetic engineering, कि अनुवांशिक इंजीनियरिंग के माध्यम से दोषपूर्ण अनुवांशिकता का हम उपचार करेंगे।
या फिर मैनिपुलेशन ऑफ जीन, कि जीनों का हेर फेर करेंगे, किसमें आते हैं। अब यहाँ पे ये वाली दो चीजें आपकी बायोटेक में कंसीडर होती हैं। किसमें कंसीडर होती हैं? बायोटेक, जैव प्रौद्योगिकी के अंदर ये होती हैं, ठीक है। यहाँ पे आपकी बात करो स्टडी ऑफ कंडीशंस में आप कभी भी यूफेनिक्स को नहीं जानते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, बताओ जल्दी से, ऐसे ना करो, ए हो जाएगा ना, एक ही तो बच गया, A, A will be correct answer. आगे प्रश्न है आरएनओलॉजी इज, कि अरण्य विज्ञान किससे संबंधित है? आपका एफाइड से, आपका स्पाइडर से, माइट से, बीज से, मधुमक्खियों से, घुन से, मकड़ी से या एफाइड से? बताओ जल्दी से। बहुत आसान सा प्रश्न है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। चौंतीस मिनट हुई और चौंतीस मिनट के अंदर हमने तीस प्रश्न कर, कर लिए हैं। बहुत मायने रखती है ये बात, और पचास प्रश्न हम करने वाले हैं, तो जल्दी से बताओ, पचास प्रश्न हम करने वाले हैं। नहीं आयुष, ए नहीं होगा, स्पाइडर की स्टडी को हम कहते हैं आरएनोलॉजी, तो यहाँ पे आपका मकड़ियों का अध्ययन हो जाएगा, बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। आगे प्रश्न है आपका कि preservation of historical article is done in science of, कि ऐतिहासिक लेखों का परिरक्षण किसके, किस विज्ञान में होता है? आइनोग्राफी में, न्यूमिसेस्टिक में, म्यूजियोलॉजी में, एपिग्राफी में। हिंदी इंग्लिश समान है नाम यहाँ पे, बताओ जल्दी से, बताओ जल्दी से कौन सा जाएगा? तो यहाँ पे आपका क्या जाएगा, म्यूजियम में प्रिजर्व करते हैं ना हम, क्या जाएगा? म्यूजियोलॉजी, संग्रहालय विज्ञान, तो C will be correct answer है। अगला प्रश्न है कि नेशनल साइंस डे भारतवर्ष में कब मनाया जाता है? एक फरवरी, अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस मार्च, तीस अप्रैल। सिंपल एज दैट, बहुत इजी सा प्रश्न है, जल्दी बताओ यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा। बहुत इजी है, दैट इज 28 फरवरी। 28 फरवरी आपका राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के नाम से मनाया जाता है सिर्फ भारत में, ठीक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या कहता है कि आपको एक एग्जाम्पल दिया गया है हर्माफ्रोडाइट एनिमल का जिसके अंदर क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, तो बताओ वो कौन सा होगा। पहला है हाइड्रा, एस्केरिस, अर्थवॉर्म, सिल्कवॉर्म। अब सबसे पहले तो आप एक शब्द जान लें कि ये हर्माफ्रोडाइट चीज होती क्या है। तो यहाँ पे हर्माफ्रोडाइट दैट इज कि एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर आपकी मादा भी होगी और आपका नर भी होगा, मेल भी होगी और फीमेल भी होगा। जैसे कि बात करो आप अर्थवॉर्म की बात करोगे तो यहाँ पे अर्थवॉर्म में क्या होगा, मान लो ये मेल है, ये मेल है और यहाँ पे आपकी फीमेल मान लो, ये एक दूसरा है आपका, ठीक है, दूसरा अर्थवॉर्म है ये आपका, earthworm number one, earthworm number टू। अब यहाँ पे आपकी चीज बताती हूँ, इसमें मेल फीमेल कैसे होगा। इन दोनों में ही मेल है, इन दोनों में ही फीमेल है, परंतु सोचने वाली बात यह है कि अगर इन दोनों के अंदर ही मेल फीमेल है, इसके अंदर भी मेल फीमेल है, इसके अंदर भी मेल फीमेल है, अगर दोनों के अंदर मेल फीमेल है तो आपस में क्यों नहीं फर्टिलाइजेशन कर लेते, आपस में क्यों नहीं कर लेते? परंतु ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेल यहाँ है, फीमेल यहाँ है, ठीक है, इसकी फीमेल यहाँ है, मेल यहाँ है। ऑर्गन्स की बात हो रही है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, दो मुंडियां नहीं होती, बस दो ऑर्गन्स होते हैं। मान लो यहाँ पे ये ऐसे एक, एक अर्थवॉर्म ऐसा आएगा, दूसरे वाला अर्थवॉर्म उल्टा होके उसके ऐसे चला जाएगा, ऐसे ऐसे, तब ये ऐसे जाएगा तो यहाँ पे मेल था, इसके भी यहाँ मेल है, दोनों के आगे मेल है, ये गया male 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 male, यहाँ पे फीमेल है, यहाँ पे फीमेल है, ये इधर आपका डाल देगा इसके अंदर, ये इधर, ठीक है। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की मेटिंग ऐसे होती है, एक मेल मेल, यहाँ पे सेम चीज है, देखो ये मेल है, ये फीमेल है, राइट। अब ये ऐसे आएंगे, ठीक है, ये अपनी फीमेल के पास पहुंच गया, ये अपनी फीमेल के पास पहुंच गया, सिंपल एज that. ये आपका क्या है, हर्माफ्रोडाइट। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, अर्थवॉर्म। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आज अर्थवॉर्म, केंचुआ, ठीक है। थ्योरी भी कराओगे, I try, I try. आगे है आपका कि which of the following is not a feature of life, कि जीवन की एक विशेषता नहीं है। पहला है ऑर्गन सिस्टम, फिर आपका रिस्पॉन्सिवनेस, फिर आपका रिप्रोडक्शन, फिर नन ऑफ the above. इसने कहा कि जो नहीं है। अच्छा ऑर्गन सिस्टम होते हैं ना, होते हैं, बिल्कुल होते हैं, हम पढ़ते हैं। रिस्पॉन्सिवनेस यानी कि कोई आपको एक चांटा मारे कि आप उसके मारोगे नहीं, कहते दे चांटे दे चांटे मैम बैंड बजा देंगे हम उसके, यानी कि हम स्टिमुलाई के लिए भी क्या है, हम एक्टिव हैं। आगे है रिप्रोडक्शन, सेम चीज है तो, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाना चाहिए, क्या आंसर हो जाना चाहिए यहाँ पे, डी। क्या हो जाएगा, D, none of the above. आगे है बायोलॉजी में जो आपका पानी के अंदर चीज घुल जाती है हम उसको क्या कहते हैं, हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोकाइनेटिक, हाइड्रोडायनेमिक, हाइड्रोफोबिक। अब यहाँ पे आपकी काइनेटिक, इनको तो छोड़ दो, सिंपल सी दो चीजें बताती हूँ। जो प्यार पानी से करे मोहब्बत, जो पानी से करे मोहब्बत उसको हम कह देते हैं हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक, फीलिक, फीलिंग्स है उसके मन में पानी के लिए, राइट। और जो पानी से करे नफरत वो है हाइड्रोफोबिक। वो क्या है, हाइड्रोफोबिक। और बात आपका पानी में घुलेगा कौन सा, जो पानी से मोहब्बत करेगा। तो यहाँ पे आंसर आपका हाइड्रोफिलिक आ जाएगा। क्या हो जाएगा? मैम आपने लैब असिस्टेंट में बायोलॉजी बहुत अच्छे से पढ़ाई, thank you so much, welcome Sunita, welcome. आप लोगों के लिए ही है हम यहाँ पे, और I hope आपको reet में भी अच्छा स्कोर मिलेगा।
ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आपका क्या हो जाएगा भैया? हाइड्रोफिलिक हो जाएगा। चलो आगे प्रश्न पे चलते हैं कि डैक्टिलोग्राम इज रिलेटेड विद, कि डैक्टिलोग्राम किससे संबंधित है? पहला सीरियल्स, अनाज से, फिंगरप्रिंटों से, टेलीप्रिंट से या फिर पैरामेबुलेटरी से। बताओ जल्दी से यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा। बहुत इजी सा प्रश्न है, कुछ भी नहीं है। अच्छा, डैक्टिलोग्राफी क्या होता है? डैक्टिलोग्राफी आपका जो ये फिंगरप्रिंट्स होते हैं ना, उसका पूरा अध्ययन ही कहलाता है, ठीक है। और डैक्टिलोग्राम भी हम इसी में काउंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? फिंगरप्रिंट। जब भी आप एक वर्ड देखते हो कि डैक्टाइल, तो डैक्टाइल का मतलब ही हमेशा आपका फिंगर्स आ जाता है। क्या आ जाता है? फिंगर्स आ जाता है। तो यहाँ पे आंसर आपका बी वाला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, ठीक है। Okay, very good Ankita, very good. I hope REET भी अच्छा जाए आपका। आठ मई, आठ मई को हम क्या मनाते हैं भैया? World standard day, world red cross day, telecommunication day या फिर कॉमनवेल्थ डे। बताओ जल्दी से, आठ मई को क्या मनाते हैं? मैम आपका आवाज बहुत <laughs> हाँ तो ये प्यारी आवाज अपने दोस्तों तक भी पहुंचाओ, उनको बोलो कि भाई मैम पढ़ाते हैं, आया करो वहां पे पढ़ने, है ना, तो भी फायदा है। जल्दी बताओ। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा रेड क्रॉस डे। क्या जाएगा? Red cross day. B will be your correct answer. Very good Sunita, Ayush और सुनीता बहुत। आगे है ऑर्निथोलॉजी किसका अध्ययन है यार? ऑर्निथो पक्षी विज्ञान किसका होगा? पक्षी, पक्षी का तो पक्षी ही है, दैट इज पक्षी, सिंपल एज दैट. हिंदी वालों की मौज है, एक लाइन पढ़ते ही आंसर आ जाएगा, पक्षी विज्ञान पक्षी, सिंपल। आगे है आपका कि इंडिया में इंस्टीट्यूट है वेजिटेबल रिसर्च को लेके, वो कहाँ पे स्थित है? यानी कि आपके भारतीय सब्जी अनुसंधान कहाँ पे स्थित है? पहला है वाराणसी, लखनऊ, मैसूर, बेंगलोर। बहुत इजी सा प्रश्न है, कुछ भी इसके अंदर नहीं है, जिसका आंसर है वाराणसी। जिसका अंदर क्या है आपका भाई आंसर क्या हो जाएगा? वाराणसी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ, reet आपके दो लेवल्स में होते हैं, एक ट्वेल्थ लेवल पे होता है, एक आपका ग्रेजुएशन लेवल पे होता है। लेवल वन ट्वेल्थ पे होता है और आपका जो लेवल टू होता है वो ग्रेजुएशन लेवल पे होता है। आप ट्वेल्थ वाला दे सकते हैं। ट्वेल्थ वाले के अंदर आपकी सॉरी टू से पर बायो नहीं आएगी, कुछ भी साइंस नहीं आएगा, ठीक है। आगे है आपका वेरी गुड अंकिता, इनमें से आपको एक गलत चुनना है कि इज नॉट करेक्टली मैच, की जो अच्छे से नहीं आपका सुमेलित है, कि आपके सीड कल्टीवेशन, बीज की खेती को हम क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर। क्रॉप की कल्टीवेशन को कहते हैं एग्रोनॉमी, वेजिटेबल की कल्टीवेशन को कहते हैं हॉर्टिकल्चर, या फिर फलों की खेती को कहते हैं पोमोलॉजी। तो बताओ यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा?
जल्दी बताओ। तो यहाँ पे आपको अलग ही दिख रहा होगा, पहला ही ऑप्शन that is बीज की खेती और उसके आगे फूलों की खेती। फ्लोरिकल्चर क्या होता है? फूलों की खेती। तो यहाँ पे आपका ए वाला आंसर सही हो जाएगा। कौन से वाला? ए वाला। बहुत सही पूजा, अंकिता, सुनीता। सुनीता ने गलत आंसर दिया है। आ, आपको बता रहा है Indian Institute of Remote Sensing locate कहाँ पे है? भारतीय सुदूर संवेदन संस्था कहाँ पे है? हैदराबाद, बेंगलोर, देहरादून, अहमदाबाद। बहुत इजी सा प्रश्न है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। क्या है यहाँ पे आंसर? देहरादून। क्या है? देहरादून। आगे प्रश्न है कि राइस जीन बैंक भा, आपके भारत में नहीं पूछा, इसने पूछा दुनिया भर में। दुनिया भर में राइस जीन बैंक कहाँ पे स्थित है? चीन में, फिलीपीन में, जापान में, इंडिया में? बताओ। हाँ, एक भी प्रश्न नहीं छूटने दूंगी अगर आप मन लगा के यहाँ पे पढ़ेंगे तो, परंतु उसके लिए आना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। हाँ ओके अंकिता, अंकिता पारिक अभी आपके यूपी पीजीटी के लिए शायद आने वाले हैं। अगर आप बायो के लिए कर रही हैं तो पीजीटी बायो में बहुत अच्छा स्कोप है, अगर आप पीजीटी हैं तो, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा फिलीपींस। क्या जाएगा? फिलीपींस। कुछ बच्चे कहेंगे मैम चीन, पर फिलीपींस, जापान भी नहीं है। माना जापानी और चाइनीज चावल थोड़े ज्यादा खाते हैं, परंतु राइस जीन बैंक फिलीपींस में स्थित है। वेरी गुड आकांक्षा। अगला है कि soil less agriculture refer to, मिट्टी रहित कृषि का तात्पर्य क्या है? इंटरक्रॉपिंग, अंतरफसल, हाइड्रोपोनिक, सेरिकल्चर, हाइड्रोफोबिक। अब देखो मिट्टी रहित कैसे होगा? आपका क्या करते हैं, पानी लेते हैं, पानी में सारे न्यूट्रिएंट मिनरल डाल देते हैं। अब एक चीज डालना यहाँ पे, बिल्कुल हल्की सी मैं बात कहूंगी, बिल्कुल हल्की सी, हर चीज होगी, हर न्यूट्रिएंट होगा, हर मिनरल होगा, परंतु मिट्टी नहीं होगी। और उगेगा कैसे? पानी में। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोपोनिक। क्या हो जाएगा? हाइड्रोपोनिक, बी। ठीक है, बी, वेरी गुड। अगला प्रश्न है कि फाइकोलॉजी का संबंध किससे है? आपका फंजाई से, लाइकेन से, बैक्टीरिया से, एल्गी से। कई बार बच्चे यहाँ पे एल्गी में और फंजाई में जो है क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हमेशा याद रखना, तब भी बात हो किस चीज की, फाइकोलॉजी की, तो एक वर्ड याद कर लेना, एफ एम, एफ एम रेडियो, इससे क्लियर हो जाएगा। कैसे? एफ का मतलब होता है फंजाई, है ना, एम का मतलब है माइकोलॉजी। ठीक है, ऐसे ही आपको एक याद और कर लेना है, क्या? पीए, पीए पर्सनल असिस्टेंट सुने है ना, पी से हो जाएगा फाइकोलॉजी और ए से हो जाएगा एल्गी। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? एल्गी। I hope ये सबको क्लियर रहेगा अभी, I hope ये सबको क्लियर होगा। लाइकन का नहीं होगा, लाइकन के लिए नहीं होता ये, ठीक है। अरे बेटा अभी भी यही समझाया ना मैंने, देखो सुनीता मैंने अभी भी यही समझाया था, मुझे पता था थोड़ा आप बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे याद रखना FM radio, fungi, mycology, PA personal assistant, phycology, algae, simple as that, ठीक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न कहता है कि होम्योपैथी के फाउंडर कौन थे? आपके वेक्समैन, लेनिक, डो, डोमगको, हैनीमेकी, मैनी सॉरी, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर होम्योपैथी के? हैनी मैनी, ठीक है, very good, very good Ankita. आगे प्रश्न है आपका कि जीनोबायोंट जो है आपके inherently resistance to microbial attack are called as, कि जीनोबायोटिक जो आपके स्वाभाविक रूप से माइक्रोबियल हमले के लिए प्रतिरोधी होती हैं। यहाँ पे टॉमी माइक्रोबियल क्या है, टू आना था, मैं भी कहीं कंफ्यूज है, रेजिस्टेंस टू माइक्रोबियल, वह आपका जो माइक्रोबियल आपका जो कैसा होगा भाई, उसके विरुद्ध खड़े रहेंगे, वो आपके कौन से होते हैं? All of the given options के सारे के सारे, या फिर परसिस्टेंट यानी लगातार होंगे जो, बायोडिग्रेडेबल, या फिर आपके रिकैल्सिट्रेंट। जल्दी बताओ जीरो बायंट आपके ऐसे जीरो बायंट जो आपके किस चीज के लिए हो, माइक्रोबियल अटैक के लिए रेजिस्ट करते हो और वो आपका इनहेरिट भी होता हो आगे से आगे। बताओ जल्दी से। आयुष राज ने कहा है डी, वेरी गुड, रिकैल्सिट्रेंट पुनर्गणना, वेरी गुड डी। आगे है आपका प्रश्न कि which of the following is used in treatment of cancer. Cancer के उपचार में किसका इस्तेमाल किया जाता है? साइकोथेरेपी, कीमोथेरेपी, इलेक्ट्रोथेरेपी, फिजियोथेरेपी। मनोचिकित्सा, कीमोथेरेपी, इलेक्ट्रोथेरेपी, फिजियोथेरेपी। याद रखना तब भी बात आती है कि इस चीज की कैंसर की, तो हमेशा वहां पे सी से कैंसर, सी से कीमोथेरेपी, तो यहाँ पे आंसर आपका बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। I hope ये क्लियर है आपको। आगे प्रश्न है कि which of the following is an allied activity of agriculture, यानी कि कृषि की एक संबंधित गतिविधि है, कृषि के साथ संबंधित है, उसके कोडिपेंडेंट है। पहला है लाइव स्टॉक, पशुधन, फिर कह रहे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, लघु उद्योग, या फिर मनी लैंडिंग, धन उधार, या फिर इंश्योरेंस, बीमा। बताओ जो आपके कृषि के ऊपर जो है एलाइड है, डिपेंडेंट है। बहुत इजी प्रश्न है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर।
अच्छा, जो खेती करता है ना वो अपने घर में पशु जरूर रखता है, है ना। पशु जो रखता है, मैं उल्टा बोलती हूँ, पशु जो रखता है वो खेती जरूर करता मिलेगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका? लाइव स्टॉक, दैट इज पशुधन, पशुधन। ए विल बी सही आंसर। आगे प्रश्न है कि which of the following animal is a mammal. एक स्तनपायी है इनमें से। बहुत बार पूछा जाता है ये प्रश्न, खूब पूछा गया है भाई, मैं कहूँ इतना पूछा जाता है ये कि बस क्या ही कहूँ। मैंने लैब असिस्टेंट के पेपर में भी देखा है, ठीक है, मैंने reet में भी देखा है, मैंने यूपी टेट में भी देखा है, मैंने सुपर टेट में भी देखा है, ठीक है, मैंने आपके जो हरियाणा सीईटी होता है उधर भी देखा है। यार इतनी जगह मैंने देखा है ये प्रश्न, आंसर वही रहता है परंतु ऑप्शंस बदल जाते हैं। ऑप्शंस क्या है? ग्रेट इंडिया बस्टर्ड, घड़ियाल, प्लेटिपस, हॉर्नबिल। बताओ जो इसमें आपकी स्तनपाई नहीं है, सॉरी स्तनपाई है, स्तनपाई है मैमल, प्लेटिपस, प्लेटिपस, बताओ जल्दी। सी आंसर भी तो बोल रही हूँ, प्लेटिपस। इस प्लेटिपस के सराउंडिंग बहुत सारे प्रश्न घूमते हैं। ये प्लेटिपस वर्ड एक ऐसा है जो आपका घूम फिर के आ ही जाता है, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? प्लेटिपस हो जाएगा। अब चलो एक कमाल की बात बता देती हूँ अब आपको, है ना, कमाल की बात तो बतानी पड़ेगी। मैमल कौन से होते हैं? जो बच्चे को जन्म देते हैं, राइट, जो बच्चे को जन्म देंगे, अंडे को जन्म नहीं देंगे। वो जो अंडे को देंगे वो मैमल्स नहीं होते, परंतु प्लेटिपस मैमल है और अंडा देता है, है ना, कमाल की चीज। तो आपका सी आंसर बहुत पूछा जाता है, ठीक है। अरे भाई आज तो सिर्फ इंट्रो इंट्रो है, टफ क्वेश्चंस भी लेके आऊंगी, तोते भी उड़ेंगे तुम्हारे, ठीक है। आगे चलो, आज सिर्फ इंट्रो है, कुछ भी नहीं है। आगे है कि the Pavo cristatus is a scientific name of, कि पावो क्रिस्टियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? टाइगर, मैन, फ्रॉग, पिकॉक। बताओ जल्दी से, बहुत इजी सा प्रश्न है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। अब ध्यान दो, यहाँ पे सबसे पहले लिखा है टाइगर। टाइगर के लिए क्या आ जाता है आपका? टाइगर के लिए क्या आता है? राना टिग्रेना, राना टिग्रिस। मैन के लिए होमो सैपियन, फ्रॉग के लिए राना, यहाँ पे टिग्रिस है, यहाँ पे आपका टिग्रीना आ जाएगा, ठीक है। बचा पिकॉक, तो आपका आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? मोर हो जाएगा, ठीक है, मोर हो जाएगा। पचासवें का मोर। देख लो चार पचास हो रहे और आपका साथ में पचास ही प्रश्न हो गए हैं, क्यों हो गए ना? तो अभी इसी बात पे सभी बच्चे सेशन को लाइक कर देंगे, और जो भी बच्चे आपके कल reet के साथ जुड़ना चाहते हैं, reet पढ़ना चाहते हैं, तो आप सभी चार बजे जुड़ जाएंगे reet के लिए, और अपने दोस्तों को भी बुला के लेके आएंगे। हर किसी की जिम्मेवारी है कि एटलीस्ट दो बच्चों को आप साथ में लेके आओगे, दो दोस्तों को साथ में लेके आओगे, ठीक है।
अच्छा उल्टा लिख दिया क्या मैंने? अच्छा उल्टा लिख दिया क्या मैंने ये? ठीक है, अरे सही सही तो लिखा था, ऊपर ही तो है टाइगर, क्या कर रहे हो? सही तो लिखा था, सही तो लिखा था। ये टिग्रिस होता है, ये टिग्रीना होता है, आगे राणा लगेगा दोनों में। सही लिखा था मैंने, मेरे को लगा मैंने टाइगर ऊपर लिख दिया। चलो टिग्रीना फ्रॉग को बोलते हैं, तो सही तो लिखा था मैंने। ओके, लैब असिस्टेंट की टेस्ट सीरीज अभी क्या करोगे संदीप? बिस्ट हो चुकी है, हो चुकी है, हो चुका है ना एग्जाम, तो अब क्या करोगे लेके? ठीक है ठीक है, ओके ओके संगीता, चलो thank you so much Ayush. और इसी के साथ आप सभी बच्चे कल दो दो बच्चे लेके आने वाले हैं और जाते जाते सभी बच्चे सेशन को लाइक करके जाएंगे। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो you can join my Telegram channel that is biology by Sonia Chahal, तो आपका उधर मैं ये पीडीएफ ऐसे कैसे शेयर कर दूंगी, आपको वहाँ मिल जाएगा, ठीक है। और आपका साथ में मैं बताना चाहूंगी कि आपको अगर कोई भी कोर्स लेना है, कोई भी आपको टेस्ट सीरीज लेनी है तो आपको 17% ऑफ मिल जाएगा अगर आप कोड इस्तेमाल करेंगे। वहां पे कोड क्या रहेगा? मेरा कोड है Y443R, ठीक है। इस कोड को लगाते ही आपको 17% ऑफ मिल जाएगा, जो कि हर स्लाइड के ऊपर गिवन भी है, ठीक है। साथ में आपको अगर डेली फ्री क्विजेस चाहिए, जैसे कि बात करूं वीडियो मैराथन की, अगर वीडियो का कोई टेस्ट सीरीज देना चाहता है, मॉक टेस्ट चाहिए तो फ्री में वो आपका हो रहा है फिलहाल। आप बस करना क्या है, अड्डा 24/7 ऐप को इंस्टॉल करना है। इसी के साथ सभी बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर, अगर अभी तक नहीं किया है, कमेंट करके बताएंगे how was the session, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टैप कर देंगे। और मुझसे मिलना नहीं भूलेंगे ठीक 4 बजे कल, ठीक है। किस चीज के लिए? REET के लिए, ठीक है। तो अभी के लिए बाय बाय, गुड बाय और रिप्लाई मी। हाँ मिल जाएगी आपको, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, उसमें कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। मुझे लगा कि आपका जो जागे ही नहीं होगी अभी तक पेपर हो चुका है, मिल जाएगी वो, कोई तकलीफ वाली बात नहीं, स्टोर पे अवेलेबल है, वो मिल जाएगी आपको। तो अभी के लिए बाय बाय गाइस, कल मिलना 4 बजे, बाय।